Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I really hope कि आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। आज की वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है क्योंकि मैं आज बहुत ही अच्छा सा कुछ बना के तैयार करूँगी और ये वेस्ट कपड़ा ही हमारे पास जो पड़ा रहता है, कपड़े का कोई टुकड़ा लेकर जिसकी लंबाई चौड़ाई 10-12 इंच हो, उसका भी इस्तेमाल करके आप आराम से ये चीज़ बना सकते हो। मैंने भी इसी तरीके से इसको बनाया है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे दो पीस कट करके लिए हुए हैं और इसको हम क्विल्ट करके तैयार करेंगे। बीच में मैंने यहाँ पे कैनवास पेपर लिया है, एक पेस्टिंग पेपर आता है वो नहीं है, इसको मैं मुझे सिल के तैयार करना पड़ेगा। आप चाहो तो राइस बैग का इस्तेमाल भी कर सकते हो या फिर जो हम शॉपिंग बैग लेकर आते हैं, जो कैरी बैग हमारे पास होते हैं, उसको भी हम बीच में डाल के इसकी सिलाई कर सकते हैं। इस कपड़े को हम तैयार कर सकते हैं और इस तरीके से जैसे मैं क्विल्ट करके तैयार कर रही हूँ वैसे आप भी कर सकते हो। आप स्क्वायर शेप में भी क्विल्ट कर सकते हो, ट्रायंगल शेप में भी क्विल्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने कुछ इस तरीके से इसे क्विल्ट करके तैयार कर लिया है। अब हम इस कपड़े की लंबाई चौड़ाई देख लेते हैं। तो 14 इंच इंटू 12 इंच इसकी लंबाई चौड़ाई है और जो 14 इंच का हमारा साइड है उसी साइड में हम यहाँ पे ज़िप को अटैच करने वाले हैं। तो ज़िप को हमें उल्टी साइड से रखना है और उसके बाद इस पर हम सिलाई लगाएंगे। इस तरीके से सबसे पहले उल्टी जिप को रख के इस तरीके से सिलाई करेंगे। पूरी सिलाई हो जाने के बाद हम इसको फोल्ड करके इस तरीके से देखिए कपड़े को अंदर की साइड हमें करना है और फिर इसके ऊपर हम यहाँ पे टॉप स्टिच भी कर देंगे। इस तरीके से टॉप स्टिच भी हम इस यहाँ पे लगा देंगे। तो ये साइड हमारा जो जिप है वो लगभग अटैच हो चुका है। देखिए ये हो चुका है। अब जो कपड़े की दूसरी साइड है वहाँ भी हमें ज़िप को अटैच करना है। तो दूसरी साइड को भी इसी तरीके से हम लगाएंगे, ज़िप को इस तरीके से कपड़े के ऊपर रख के, और उसके बाद हमें यहाँ पे सिलाई लगा देनी है। जैसे हमने पहले वाले में किया था वैसे ही हमें इधर भी ऐसे ही सिलाई लगा के इसको रेडी कर लेना है। ये हमारा रेडी हो चुका है, मैं दिखाती हूँ आपको। तो अभी हमें क्या करना है, अभी हमें ज़िप को खोल लेना है। इस तरीके से ज़िप को खोल लेंगे। एक साइड पे हमने क्या किया था, टॉप स्टिच कर दी थी। अब वैसे ही हमें दूसरी साइड पे भी टॉप स्टिच लगा देनी है। ज़िप को यहाँ पे खोल लिया है मैंने। उसके बाद कपड़े को अंदर की तरफ हमें फोल्ड करना है जहाँ पे हमने ज़िप को ज्वाइंट किया था, और उसके ऊपर हम टॉप स्टिच लगा देंगे। देखिए यहाँ भी टॉप स्टिच लग के रेडी हो गया है, यानी हमारा जो जिप है वो लग गया है। अब इसमें कुछ भी नहीं करना है। इस तरीके से ये हमारा आएगा। तो यहाँ पर हम रनर लगा देते हैं। रनर लगाने के लिए कुछ भी नहीं करना है। दोनों साइड की जो ज़िप है उसको रनर में ऐड करके इस तरीके से खींच देंगे तो हमारा रनर लग जाएगा। चलिए ये काम तो हमारा हो चुका है। अब हम क्या करते हैं, इस कपड़े के सेंटर को देख लेते हैं। सेंटर पर हम मार्क करेंगे। यहाँ पर छोटा सा कट एक सेंटर पर लगा दे रही हूँ और दूसरी जगह भी ऐसे भी लगा रही हूँ। इसका लगाने का रीज़न है कि जब हम सिलाई करेंगे तो हमारा सेंटर मिस नहीं होना चाहिए। जिप को उसी कट किए हुए सेंटर पे हमें इस तरीके से रखना है और सिलाई करना है। सिलाई करने से पहले हम सबसे पहले इसे उल्टा कर लेते हैं। उल्टा करने के बाद ही हमें इस पर सिलाई लगानी है। तो बीच में करेंगे हम यहाँ पे ज़िप को और सेंटर से मैच करेंगे और उसके बाद यहाँ पे मैं लगा देती हूँ सिलाई। एक सिलाई हम लगा देते हैं फटाक से। ये हमारा लग के रेडी हो गया है। अब हम क्या करेंगे, दूसरी सिलाई भी इसी पे लगा देती हूँ, जिससे कि थोड़ी सी पक्की सिलाई हो जाएगी, कभी भी ये खुलेगा नहीं। तो ये लग गया है। अब दूसरी साइड भी हमें सेम ऐसे ही सिलाई लगानी है, इस तरीके से जिप को पकड़ते हुए और उसके बाद सिलाई लगा देंगे। एक सिलाई इस पर और लगा देंगे। दो सिलाई दोनों तरफ ही मैंने लगाई है, जिससे कि सिलाई हमारी पक्की हो जाएगी। तो जो एक्स्ट्रा कपड़े हैं उनको हम जिप वगैरह जो एक्स्ट्रा है उसको काट लेते हैं। अब ये हमारा रेडी हो गया है। अब हमें कॉर्नर सेट करना है। कॉर्नर्स को मैं मार्क कर रही हूँ एक एक इंच पे, एक इंच पे यहाँ पे बॉक्स बना रही हूँ। यहाँ पे देखिए एक एक इंच का हम यहाँ पे बॉक्स बनाएंगे। सेम ऐसे ही हम चारों कॉर्नर्स पे बॉक्स बना के रेडी करने वाले हैं। आप जैसे कपड़ा अगर बड़ा लेते हो तो आप बॉक्स को भी बड़ा कर सकते हो। यहाँ पे मैंने जितना कपड़ा लिया है उसी के अकॉर्डिंग एक एक इंच पे मार्क करके यहाँ पे एक इंच का मैं यहाँ पे बॉक्स बना के रेडी कर रही हूँ और उसके बाद हम इस बॉक्स की कटिंग कर देंगे। कुछ इस तरीके से हमें बॉक्स की कटिंग करनी है। ये बहुत क्यूट सा हमारा बहुत प्यारा सा पाउच बनकर रेडी होगा। आप सब लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। इसे multipurpose में हम यूज़ कर सकते हैं। सेम चारों कॉर्नर्स को हमें उसी तरीके से कट करना है जैसे हमने पहले कॉर्नर्स को कट किया था। तो यहाँ पे देखिए तीन कॉर्नर्स हमारे कट के हो चुके हैं। अब चौथा भी हम ऐसे ही काट लेते हैं। देखिए सारे ही कॉर्नर्स हमारे कट गए हैं। सारे कॉर्नर्स काटने के बाद अब हमें अगले स्टेप की ओर बढ़ना होगा। तो हम इस कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करेंगे, कुछ इस तरीके से सेट करेंगे, जिससे कि हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे तो ये हमारा अच्छे से रेडी होगा। तो हम यहाँ पे सिलाई लगाना शुरू कर चुके हैं। इस पर ध्यान रखना है कि दो सिलाई लगभग लगानी है, जिससे कि ये बहुत ही पक्की सी सिलाई हो जाएगी। तो क्या होगा, इन फ्यूचर ये खुलने वाला नहीं है, आराम से ये मजबूत रहेगा। कोई भी सामान आप रखना चाहते हो तो इसमें रख सकते हो, सिलाई खुलने का डर नहीं रहेगा। तो एक कॉर्नर सिलाई कर ली है। अब सारे ही कॉर्नर्स की सिलाई हमें इसी तरीके से यहाँ पे कर लेनी है और सारे कॉर्नर्स की सिलाई करके फिर ये हमारा जो पाउच है, मेकअप बैग है, पेंसिल बॉक्स है, बैग है, मतलब pencil bag है, जो भी आप कहना चाहते हो उसे आप कह सकते हो, ये हमारा रेडी हो जाएगा। अब इसमें कुछ भी नहीं करना है और बहुत झटपट ये बन जाता है। पाँच मिनट में, दस मिनट में आप इसे बना कर रेडी कर सकते हो, कुछ करना नहीं है। ढेर सारे पैसे हमारे बचेंगे, मार्केट से ख़रीदना नहीं पड़ेगा। अगर आपके पास सिलाई मशीन है तो आप ज़रूर इसे बना के ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और handmade मेड चीज़ें जो होती हैं ना, अगर हम कोई चीज़ खुद बनाते हैं तो उसे हमें देख के काफ़ी ज़्यादा खुशी होती है। तो ये देखिए मैं इसे सीधा भी कर दे रही हूँ। ये हमारा पाउच जो है रेडी हो चुका है। अब इस पर आप मेकअप का सामान भी रख सकते हो, पेंसिल वगैरह, पेन कलर पेंसिल जो बच्चों की होती है उसे भी हम रख सकते हैं।
या फिर किसी भी चीज़ के लिए हम इसे रखने में यूज़ कर सकते हैं। ये multipurpose आपके काम आ सकता है, काफ़ी स्पेसियस भी है, आप देख सकते हो। और ये कपड़े के एक छोटे से टुकड़े से बना है। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया होगा फ्रेंड्स तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि कैसा लगा आज का वीडियो आपको। और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो आपको मिलती रहेंगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, take care, bye.